पढ़ेंगे B S C part two paper three physical chemistry में Electrochemistry का presenting flow is conductance, specific conductance और conductivity, equivalence conductance, relation between equivalent conductance and specific conductance and the unit of equivalent conductance, molecular और मोलर कंडक्टेंस। विभिन्न प्रकार के कंडक्टेंस के डिटेल अध्ययन को हम करेंगे। First of all I would like to tell you what about the conductance. Conductance धात्विक चालकों की भांति विद्युत अपघटनीय चालक भी ओम के नियम का पालन करते हैं। इस नियम के अनुसार किसी चालक में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा I E upon E, E upon R के बराबर होती है, अर्थात I is equal to E upon R. I विद्युत धारा एम्पियर में, ई विभवांतर है, अर्थात चालक के दोनों सिरों पर विभव का अंतर तथा आर चालक द्वारा उपस्थित प्रतिरोध है। इससे स्पष्ट है कि दी हुई वोल्टता के लिए चालक में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके प्रतिरोध पर निर्भर करती है। जब धात्विक चालकों के बजाय विद्युत अपघटनीय चालक काम में लेते हैं तो प्रतिरोध के स्थान पर हम चालकत्व शब्द काम में लेते हैं। विद्युत रसायन में प्रतिरोध की अपेक्षा चालकत्व शब्द का अधिक प्रयोग किया जाता है। प्रतिरोध का जो व्युत्क्रम होता है वह चालकता होती है, इसे सी से रिप्रेजेंट करते हैं। अतः, अ, कंडक्टेंस विद्युत अपघट्य में विद्युत धारा प्रवाहित होने की सरलता बताती है। चूँकि प्रतिरोध की जो यूनिट है वह ओम होती है, इसलिए जो कंडक्टेंस है that is the reciprocal of ohm या ओम इनवर्स, ओम इनवर्स या मोज होता है। एसआई यूनिट में जो चालकता की इकाई होती है वह साइमेंस होती है, इसे हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। अब आती है बात स्पेसिफिक कंडक्टेंस की। स्पेसिफिक कंडक्टेंस क्या होती है? स्पेसिफिक कंडक्टेंस किसी विद्युत अपघट्य में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो इस चालक का प्रतिरोध आर उसकी लंबाई पर का समानुपाती तथा इसके area of cross section A का व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात हम सभी को पता है R is proportional to L upon A होता है और इसे हम बराबर करने के लिए एक रो कांस्टेंट काम में लेते हैं। So R is equal to rho into L upon A.
रो एक स्थिरांक है जिसे हम स्पेसिफिक रेजिस्टेंस कहते हैं। इसका मान चालक के पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। यदि हम L is equal to one centimetre तथा एक cross section area is equal to one वर्ग सेंटीमीटर लेते हैं तो R का मान रो के बराबर होता है। अर्थात किसी विद्युत अपघटीय के विलयन का विशिष्ट प्रतिरोध ओम में उस विलयन का प्रतिरोध है जो एक वर्ग सेंटीमीटर अनुप्रस्थ कार के काट के इलेक्ट्रोडों जिनके बीच की दूरी एक सेंटीमीटर हो के विलयन का प्रतिरोध उसका विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। आईयूपीएसी ने विशिष्ट प्रतिरोध के स्थान पर रेजिस्टिविटी पद की अनुशंसा की है। विशिष्ट प्रतिरोध का जो व्युत्क्रम है वही हमारी विशिष्ट चालकता होती है, जिसे कपा द्वारा हम रिप्रेजेंट करते हैं। विशिष्ट चालकता कपा होती है। आईयूपीएसी के अनुसार विशिष्ट चालकत्व के स्थान पर चालकता का उपयोग करते हैं। This kappa is equal to one upon rho होता है। इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग अगर हम कहें one upon R A R is equal to one upon rho into A upon L होता है। So this kappa is equal to L upon A into R या एल सी अपॉन ए होता है, या this kappa is equal to L upon A into चालकत्व। सो दिस अगर हम बात कहें L is equal to one centimetre and A is equal to one वर्ग सेंटीमीटर हो तो यह this kappa is is equal to conductance के बराबर होती है। अतः विशिष्ट चालकता को निम्न प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं कि किसी विद्युत अपघटीय के एक घन सेंटीमीटर विलयन की चालकता को उसकी विशिष्ट चालकता कहते हैं। अर्थात एक सेंटीमीटर दूरी रखे हुए एक वर्ग सेंटीमीटर अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले दो इलेक्ट्रोडों के बीच रखे हुए विलयन की चालकता उसकी विशिष्ट चालकता कहलाती है। चूँकि चालकता को मोज में या ओम इनवर्स में व्यक्त किया जाता है, अतः this kappa is equal to centimetre upon centimetre square into mhos is equal to mhos centimetre inverse या ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स इसकी इकाई होती है। इस प्रकार चालकता या विशिष्ट चालकता की इकाई ohm centimetre, ohm inverse centimetre inverse या मोह सेंटीमीटर इनवर्स होती है।
एसआई यूनिट में चालकता या विशिष्ट चालकता की इकाई साइमेन मीटर इनवर्स होती है, परंतु प्राय कपा को हम साइमेन मीटर इनवर्स में ही व्यक्त किया जाता है। अब आती है हमारी इक्विवेलेंट कंडक्टेंस या तुल्यांकी चालकता। जनरली विद्युत अपघट्य में विद्युत धारा अकेले आयनों द्वारा ही ले जाई जाती है, अतः चालकता का विद्युत अपघट्य की सांद्रता पर निर्भर करना स्वाभाविक है। अतः हम सांद्रता पद को भी कंसीडर अगर करते हैं तो इसलिए विभिन्न विद्युत अपघटियों की चालकता की तुलना करने के लिए उनके सांद्रता कारक का हम उपयोग करते हैं। अर्थात विद्युत अपघटियों के एक निश्चित मात्रा को जल के समान आयतन में विलय किया जाता है। यह निश्चित मात्रा या तो तुल्यांकी भार है या अणुभार। अतः विलयन के प्रसंग में एक अन्य प्रकार की चालकता अधिक महत्वपूर्ण है, जिसे हम तुल्यांकी चालकता इसे लैम्डा द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। किसी विद्युत अपघट्य के एक ग्राम तुल्यांकी भार को वी मिलीलीटर विलयन में विलय करके एक सेंटीमीटर दूरी पर रखी दो समानांतर इलेक्ट्रोड के मध्य रखने पर सभी आयनों द्वारा उत्पन्न चालकता को हम तुल्यांकी चालकता कहते हैं। तो तुल्यांकी चालकता हमारी बेसिकली सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन की चालकता है, जिसमें हम स्पेसिफिक कंडक्टेंस की अवधारणा भी रखते हैं। Now the relation between equivalence conductance and specific conductance. माना कि एक सेंटीमीटर दूर रखे हुए दो इलेक्ट्रोडों के बीच वन सीसी सॉल्यूशन रखा है, जिसमें एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य घुला हुआ है, तो इस विलयन का जो चालकता है वह तुल्यांकी चालकता के बराबर होती है। यह चालकता जो तुल्यांकी चालकता के बराबर है, एक घन सेंटीमीटर दूर रखे दो इलेक्ट्रोडों के बीच में इस विलयन का अनुप्रस्थ काट एक वर्ग सेंटीमीटर है। अतः चालकता इज इक्वल टू विशेष चालकता इज इक्वल टू तुल्यांकी चालकता होती है। माना कि एक सेंटीमीटर दूर रखे हुए दो इलेक्ट्रोडों के बीच के विलयन को 25 घन सेंटीमीटर तनु किया जाता है, तब इस विलयन के 25 सेंटीमीटर घन उपस्थित होंगे तथा प्रत्येक किनारा एक सेंटीमीटर होगा व प्रत्येक घन की विशिष्ट चालकता जो है कपा होगी। अतः विलयन की कुल चालकता 25 कपा होगी, अर्थात इस विलयन की जो कुल चालकता विशिष्ट चालकता की 25 गुना होती है।
लेकिन इस स्थिति में भी दो इलेक्ट्रोड के मध्य 25 सीसी विलयन में एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य विलय है, अतः इसकी जो चालकता होगी वह तुल्यांकी चालकता होगी। इसलिए तुल्यांकी चालकता इज इक्वल टू 25 इंटू चालकता। यदि विलयन को 100 सीसी तक तनु किया जाए तो विलयन में 100 सेंटीमीटर घन उपस्थित होंगे तथा विलयन की जो तुल्यांकी चालकता चालकता से 100 गुना होगी। अतः दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि इस विलयन की तुल्यांकी चालकता या चालकता विशिष्ट चालकता तथा एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य को रखने वाले विलयन के सी सी में आयतन वी के गुणनफल के बराबर होती है। तुल्यांकी चालकता लैम्डा इज इक्वल टू विशिष्ट चालकता या चालकता कप्पा इंटू एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य रखने वाले विलयन का घन सेंटीमीटर में आयतन वी, या इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि this lambda is equal to K into V, या इस प्रकार चालकता और एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य रखने वाले विलयन के घन सेंटीमीटर में आयतन का जो गुणनफल है वह तुल्यांकी चालकता कहलाती है। यदि विलयन की जो सांद्रता है हम नॉर्मलता एन द्वारा तुल्यांक प्रति लीटर हो तो this V is equal to thousand upon N. So this equivalent conductance lambda is equal to K into V, kappa into V is equal to kappa into thousand upon N या थाउजेंड इंटू कप्पा अपॉन एन होती है। Now the unit of this equivalent conductance. अगर हम यूनिट की बात करते हैं इक्विवेलेंट कंडक्टेंस की, तो equivalent conductance lambda is equal to ohm inverse centimetre inverse upon gram तुल्यांक लीटर इनवर्स या ohm inverse centimetre inverse upon gram तुल्यांक सेंटीमीटर इनवर्स या ohm inverse centimetre square gram तुल्यांक इनवर्स इस तुल्यांक की चालकता की इकाई होती है। Ten power minus four ohm inverse metre inverse तुल्यांक inverse is equal to ten power four minus four ohm inverse metre inverse equivalent inverse. SI मात्रक में तुल्यांकी चालकता की इकाई ओम इनवर्स मीटर स्क्वायर तुल्यांक इनवर्स या siemens metre square equivalent inverse होती है।
तो यह हमारी तुल्यांकी चालकता की इकाई है। अब हम बात करते हैं मोलिकुलर और molar conductance. According to the unit of this concentration, हमारी जो चालकता है उनका मान हम या नाम भिन्न भिन्न प्रकार से कर देते हैं। यदि सांद्रता को मोल प्रति लीटर में व्यक्त करें तो आणविक चालकता का पद काम में लेते हैं। किसी विद्युत अपघट्य के एक मोल या एक ग्राम अणुभार को वी मिलीलीटर विलयन में विलय करके एक सेंटीमीटर दूरी पर रखी दो समानांतर इलेक्ट्रोड के मध्य रखने पर सभी आयनों द्वारा उत्पन्न चालकता को उस विलयन की आणविक चालकता या मोलर चालकता कहते हैं तथा इसे लैम्डा एम से रिप्रेजेंट किया जाता है। अतः मोलर चालकता lambda M is equal to विशिष्ट चालकता इंटू एक मोल विद्युत अपघट्य रखने वाले विलयन का घन सेंटीमीटर में आयतन वी, या आप इसको कह सकते हैं this lambda M is equal to kappa into V. V का जो मान है वह थाउजेंड अपॉन एम होता है। क्यों? क्योंकि कंसंट्रेशन हमारी मोलर कंसंट्रेशन है, एम मोल प्रति लीटर है concentration. So this lambda M is equal to thousand into kappa upon M होता है। अतः आणविक चालकता के जो मात्रक है वह ohm inverse, centimetre square, mole inverse होता है। ऐसा ही मात्रक में आणविक चालकता की जो इकाई है वह ohm inverse, metre square, mole inverse या siemens metre square mole inverse होती है। ऐसे विद्युत अपघट्य जिनके तुल्यांकी भार व आणविक भार समान होते हैं उनकी तुल्यांकी चालकता व आणविक चालकता भी समान होती है। लेकिन जिनके तुल्यांकी भार व अणुभार समान नहीं होते उनकी तुल्यांकी चालकता व मोलर चालकता का जो संबंध है वह निम्न सूत्र द्वारा व्यक्त कर सकते हैं। So this lambda is equal to lambda M upon Z. Z एक मोल विद्युत अपघट्य के वियोजन से मुक्त धनायनों पर आवेश की कुल संख्या है। इस प्रकार से अगर हमारी कंसंट्रेशन मोलर कंसंट्रेशन है तो हमारी वो जो चालकता है वह हमारी मोलर चालकता कहलाती है। Thank you.